Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day.
Hello friends, welcome back to my channel visual art history Mahi S. Friends, आज मैं जिस टॉपिक के बारे में बात करूंगी वो मध्यकाल की चित्रकला है। भारत की मध्यकालीन चित्रकला के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। हमारा ट्वेंटी एम सी क्यूज़ होगा। एम सी क्यूज़ में जो क्वेश्चंस होंगे ट्वेंटी बिल्कुल पूरी तरह से मध्यकालीन चित्रकला पर आधारित होंगे। मध्यकालीन चित्रकला में क्या-क्या, कौन-कौन सी कलाएं आती हैं ये सारा डिस्कशन करेंगे और किस कलाओं में क्या-क्या कलाकारियाँ हुई हैं, कौन से राजा ने संरक्षण किया है, तो ये सारा कुछ हम इस ट्वेंटी एम सी क्यूज़ ही होगा, बट इसमें हम एक चैप्टर को पूरा कवर करेंगे। बेसिकली हम इसमें पाल शैली को कवर करेंगे। तो फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। अगर आप मेरे चैनल से नए जुड़े हों तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियोस हैं, 300-400 के अराउंड वीडियोस मैंने डाल रखे हैं। मॉक टेस्ट भी है, कुछ मैं ऐसे भी पढ़ाती हूँ, कुछ चैप्टर वाइज भी, तो बहुत सारे चैप्टर्स हैं वेस्टर्न आर्ट से रिलेटेड भी, indian art से रिलेटेड भी, तो आप जाके वहाँ देख सकते हैं। मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए आ, आप लोगों को thank you for watching my videos, जो कि आप लोग इतना अप्रिशिएट करते हैं और मैं मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लगती है और हेल्पफुल होती है। अभी बीच में मैं वीडियोस थोड़ा कम ला पा रही हूँ, कॉन्टीन्यूसली मैं मॉक टेस्ट कराती थी जो एवरीडे एक मॉक टेस्ट, आजकल थोड़ा सा गैप हो गया है क्योंकि थोड़ा बिज़ी चल रही है, आ, मेरा शेड्यूल थोड़ा बिज़ी है, इसलिए मैं थोड़ा रुक के लाई हूँ, बट मैं लाती रहूँगी। आप मेरे से कंटिन्यूस जुड़े रहेंगे तो ज़रूर आपको हेल्प होती रहेगी, ठीक है। तो आज हम बात करेंगे मध्यकालीन की चित्रकला के बारे में। सबसे पहले हमारा क्वेश्चन है फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन, जो कि हम मध्यकाल की कला के इतिहास के बारे में जब पढ़ते हैं तो सन का बात आता है। सबसे पहले आता है टाइम पीरियड क्या होता था हमारे भारत के मध्यकालीन चित्रकला के इतिहास का टाइम पीरियड क्या था। क्वेश्चन ये है कि भारतीय मध्यकाल की चित्रकला का इतिहास कब से कब तक रहा। तो क्वेश्चन में आंसर है एम सी क्यूज़ में 600 टू 1500 ईस्वी, 700 टू 1600 ईस्वी तक, 800 टू 1600 ईस्वी या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे पहले अगर हम जानते हैं कि मध्यकालीन कला का टाइम पीरियड का रहा तो उसमें हमें देखने में मिलता है कि 700 टू 1600 ईस्वी तक इसका समय रहा है। राइट आंसर इज़ बी. अब हम इस समय की जितनी कलाएं हैं उसको हम भारतीय मध्यकाल की चित्रकला के अंतर्गत रखते हैं।
इससे क्या होता है कि दसवीं जब ईस्वी के पहले भारतीय चित्रकला का परंपरा प्रतिनिधित्व हमें किस शैली से हुआ, किस कला के द्वारा होता है, बौद्ध कला के द्वारा मिलता है। ये भित्ति चित्र अधिकांशतः बौद्ध कला से ही अल्पांश और में जौन जैन कला से भी जुड़े हैं। कभी-कभी जैसे जब बौद्ध धर्म में मूर्ति कलाएँ बनना शुरू हो गई थी तो जैन धर्म ने भी के भी अनुयायियों ने जैन कला में भी मूर्ति शैली शिल्प को और चित्रकला को उसमें लाना शुरू कर दिया था। यूँ तो भित्ति चित्रण से पूर्व बौद्ध काल जो था वो जैन कला का समृद्ध रूप मूर्तियों और मंदिरों में फैला मिलता है और भित्ति चित्रण के निर्माण के बाद तो उसका रूप और अधिक निखर आता है। दसवीं से पंद्रहवीं शताब्दी पंद्रह पाँच सौ ईस्वी वर्षों तक चित्रकला के उन्नत परंपरा को जीवित रखने का श्रेय पाल, जैन, गुजरात और अपभ्रंश शैलियों को जाता है। जो दसवीं दसवीं शताब्दी से पंद्रहवीं शताब्दी तक जो कलाएँ चली थी उसमें पाल शैली, जैन शैली, गुजराती शैली और अपभ्रंश शैली आती है। जो भारतीय मिनीचर शैलियाँ थीं जैसे मुग़ल, राजस्थानी, उससे पहले की जो कलाएँ थी वो हमारे मध्यकाल की चित्रकला के अंतर्गत आती हैं और इन मध्यकाल में पाल जैन शैली और गुजराती शैली, अपभ्रंश शैली को लेते हैं। ठीक है, तो सांस्कृतिक प्राकृतिक भाषा का काव्य, नाटकों, कथाओं आदि के अनेक विषयों की कृतियों में चित्रकला के संबंध में जानकारी मिलती है। इस तरीके से विद्वानों और राजाओं और जनसामान्य की चित्रकला के उस तरह में प्रसारित प्रचारित हो रहा था। ठीक है, इस युग में दो विश्व कोशात्मक रचनाओं का निर्माण हुआ जिनमें अनेक विषयों के अतिरिक्त चित्रकला के विधि विधानों पर विस्तार से प्रकाश डाला गया है। इनमें जो भोज थे, राजा भोज, इन ग्रंथों में भोज जो एक हज़ार ईस्वी से एक हज़ार चौवन ईस्वी तक का था, सम्रा सम्रांगण सूत्रधार और सोमेश्वर भूपति जो कि बारहवीं शताब्दी में हुआ है, तो उनका मानसोल्लास प्रमुख है। तो भोज, राजा भोज का सम्रांगण सूत्रधार और सोमेश्वर का मानसोल्लास प्रमुख है। इसमें जो पहली सॉरी सेकंड क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, देखते हैं दसवीं से पंद्रहवीं शताब्दी तक की चित्रकला की उन्नत परंपरा को जीवित रखने का श्रेय किसे जाता है। तो जैसा कि मैंने पहले बताया कि जो मध्यकालीन चित्रकला थी, भारतीय मध्यकालीन चित्रकला का विकास जो होता है वो उसको जीवित रखने का, उन्नत रखने का श्रेय जाता है पाल शैली, जैन शैली, गुजरात और अपभ्रंश शैली को। तो पाल शैली को, जैन शैली को, गुजरात व अपभ्रंश शैली को, इन सभी को, तो इसका राइट आंसर डी हो जाएगा क्योंकि इन सभी ने उन्नत परंपरा को जीवित रखने का काम किया था। जैसे कि हमने बात किया था अभी सम्रांगण सूत्रधार और सोम सोमेश्वर के मानसोल्लास के द्वारा हमें पता चलता है कि उस समय की तत्कालीन चित्रकला कितनी समृद्ध पा चुकी थी। उसी प्रकार से सोमदेव और क्षेमेंद्र की कथा सरित सागर के दोनों संस्करणों से भी हमें पता चलता है कि चित्रकला के प्रति गहरी अभिरुचि जागृत हो चुकी थी उसके बाद। तो ये जो हम पढ़ रहे हैं, ये हम पहाड़ी और मुग़ल के पहले की बात पढ़ रहे हैं और अजंता और एलोरा के बाद की बात का जिक्र कर रहे हैं। तो इसको मध्यकालीन चित्रकला के बीच में हम इसको डिवाइड करते हैं, जिसमें कि पाल, जैन, अपभ्रंश और गुजराती शैली आ जाती है। ठीक है, तो नेक्स्ट है थर्ड नंबर का क्वेश्चन। अब हम बात करेंगे सिर्फ पाल शैली के बारे में। पाल शैली का समय काल क्या था? पाल शैली का जो समय काल था वो 700 से 1180 या 730 से ग्यारह सौ संतानवे ईस्वी, 800 से 1200 ईस्वी, 830 से 1300 ईस्वी। तो पाल शैली का जो समय काल था वो आप लोग एक बार अपने से टिक कर लिया करिए मेरे करने से पहले। तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा, 730 से ग्यारह सौ संतानवे ईस्वी। कहा जैसे कि हमारी चार प्रतिनिधि शैलियाँ रही, जिसमें पाल शैली, जैन शैली, अपभ्रंश शैली, गुजराती शैली, तो इन चारों शैलियों में इतनी समानता है कि इसको पृथक करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता था। पर इसका उपयुक्त नामकरण के संबंध में काफ़ी विवाद होते रहे और कुछ लोगों ने इसको, तब इसमें क्या हुआ कि जब अलग-अलग शैलियाँ अलग-अलग जगहों पर होने लगी तो कभी उसको गुजराती शैली कहा गया, कभी बिहार शैली कहा गया, कभी तो इस तरीके से क्या किया गया कि इन चारों शैलियों को अलग-अलग नाम दे दिए गए, जिसमें पाल शैली, जैन शैली, गुजराती शैली और अपभ्रंश शैली हो जाते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। पाल शैली का संबंध किस धर्म से था? पाल शैली का धर्म संबंध जो था बौद्ध धर्म, हिंदू धर्म, सिख धर्म या मुगल शासकों के। तो पाल शैली का जो संबंध था वो बुद्ध धर्म से था। राइट आंसर इज ए, बुद्ध धर्म। इसमें जो राजा थे वो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे और उनको वो लोग जब अपनी गॉड की जब करते थे प्रचार प्रसार तो उसमें उनको चित्रित करते थे। तो इस तरीके से इन्होंने पाल शैली में बौद्ध धर्म का प्रादुर्भाव किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये क्वेश्चन एक आता है कि बुद्ध योग मुद्रा में कमल पर आसीन चित्र किस समय का उत्तम उदाहरण है? तो ये एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। बुद्ध योग मुद्रा में कमल पर आसीन, ये है पाल शैली का या अपभ्रंश, मुगल, गुजरात। तो आपको ये चारों में से ऑप्शन बताना है। राइट आंसर इज ए, पाल शैली का है। इसमें आ, महिपाल ने कई चैत्य मूल, जब जो राजा था पाल शैली का महिपाल ने कई चैत्य मूल घंट कुटी और धर्मराजिका स्तूप बनवाए थे। महिपाल का पुत्र जो था वो जयपाल था। जयपाल के पुत्र विग्रहपाल, ये आप दो, दो थोड़ी थोड़ी चीज़ें जो राजकुमार शासक जो थे उनके बारे में याद कर लेना होता है, क्योंकि महिपाल, महिपाल का पुत्र जयपाल और उसका पुत्र विग्रहपाल तृतीय जो था, ये सभी सम्राट बौद्ध धर्म के अनुयायी थे। बुद्ध की योग मुद्रा कमल पर आसीन जो है वो एक हज़ार सत्तासी मीन्स दस एटी सेवन ईस्वी, एक हज़ार सत्तासी वन थाउजेंड एटी सेवन ईस्वी में ये चित्र बना था। तो ये चीज़ भी याद रखना है कि बुद्ध योग मुद्रा में कमल पर आसीन जो है वो एक हज़ार सत्तासी ईस्वी में बना था। और ये विग्रहपाल तृतीय के राज्यकाल में उत्तर बंगाल में सेन वंश के उदय से बंगाल पाल वंश के बाद इस प्रदेश में सेन राजवंश की स्थापना हो गई थी। तो इसी के बाद से पाल के बाद सेन वंश स्थापित हो गया था। तो ये जो चित्र था वो एक हज़ार सत्तासी में बना था और उस समय के जो राजा थे वो विग्रहपाल थे। ग्यारहवीं शताब्दी के मध्य नौ कल्याणी के चालुक्य राजा विक्रमादित्य ने बंगाल पर आक्रमण किया और तब उसके सेनापति सामंत सेन ने उत्तरी उड़ीसा में सुवर्ण रेखा नदी के किनारे काशीपुरी नामक नगरी में एक राजवंश की स्थापना की थी, जो कि बारहवीं शताब्दी में इसी राजवंश ने किसी विजय सेन के पालों से बंगाल जीत लिया और पाल वंश की शक्ति को छीड़ कर दिया। तो इस तरीके से ये जब चित्र चित्र कलाकृतियाँ बढ़ते बढ़ते बारहवीं शताब्दी तक पाल शैली का जो चित्रण शैली था वो क्षीण हो चुका था। इसी इसी के दौरान जो लक्ष्मण सेन सेन वंश आता है तो उसमें कुछ विद्वान और कुछ कवि होते हैं जो कि काफ़ी प्रसिद्ध होते हैं, जिसमें हम बात करेंगे गीत गोविंद के रचयिता कौन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन था गीत गोविंद के रचयिता कौन थे? श्रीधर दास, हलायुध, गोवर्धन आचार्य और जयदेव। ठीक है, तो आप लोग एक बार लगा लीजिएगा इसका right answer is D Jaydev. ये जो तीनों और कला विद्वान और कवि हैं वो भी इसी काल के हैं। लक्ष्मण सेन के विद्वान के शक्तिशाली राजा हैं और गीत गोविंद के रचयिता जयदेव थे। और एक उपा उमापतिधर, श्रीधर दास, हलायुध, गोवर्धनाचार्य जैसे विद्वान एवं कवि उनके दरबार के थे। तो ये जो थे वो लक्ष्मण सेन के दरबार के शास विद्वान और कवि थे। जयदेव किस शासक के दरबारी विद्वान थे? तो यहाँ पर आ जाएगा right answer is C Lakshman Sen, जो कि मैंने अभी बताया। ये लक्ष्मण सेन का पुत्र माधव सेन कुतुबुद्दीन के सेनापति से ग्यारह सौ निन्यानवे में हार गया। तो आप उसमें टैली कर सकते हैं कुतुबुद्दीन ऐबक से वो ग्यारह सौ निन्यानवे में हारा था। पाल शैली के प्रमुख कलाकार कौन थे? पाल शैली के जो प्रमुख कलाकारों की बात आती है तो हम अब ऑप्शन में है धीमान, बित्तपाल, ए तथा बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, ए तथा बी दोनों। इस वंश के राजा सेन नामक प्रसिद्ध थे, वे ब्राह्मण धर्म के अनुयायी थे। ये जो राजा सेन थे वो ब्राह्मण धर्म के अनुयायी थे और बौद्ध धर्म के विरोधी थे। सन ग्यारह सौ निन्यानवे में, सॉरी, सन ग्यारह सौ निन्यानवे में तुर्कों में नालंदा पर जो आक्रमण किया उसे बौद्ध संस्कृति व चित्रकला को गहरा धक्का लगा। अब हम बात कर लेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पाल शैली का नामकरण कैसे होता है? क्वेश्चन के हिसाब से मैं टॉपिक भी आ, समझाती चली जाऊंगी। पाल शैली का नामकरण नाम बिहार शैली किस कला समीक्षक ने रखा था? A Rai Krishnadas, B Anand Kumar Swami, C Helen Rubbo और इनमें से कोई नहीं। ये क्वेश्चन भी कई बार आया है। तो पाल शैली का जो नाम था बिहार शैली पहले रखा गया, एक बार रखा गया, उसमें था right answer C Helen Rubbo ने रखा था। अब हेलन रिबोसो ने इसको क्यों बिहार शैली रखा? प्रसिद्ध कला समीक्षक जो हेलन रिबोसो थे, इन्होंने कला शैली, इस कला शैली का नाम बिहार शैली कहा क्योंकि ये शैली बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, नेपाल, बंगाल आदि क्षेत्रों में भी पनपी। अतः बिहार शैली का नामकरण देकर इसे केवल मात्र बिहार से जोड़ना उचित नहीं सही सही लगा, अतः इसका नाम पाल शैली ही सबसे उपयुक्त नाम रखा गया। जैसा कि हम जानते हैं कि पाल राजा बौद्ध धर्म के महान संरक्षक रहे थे। तो पाल, हमने अभी पढ़ा कि पाल जो शासक थे वो बौद्ध धर्म के महान संरक्षक थे और उनके प्रयत्नों से बौद्ध धर्म एवं संस्कृति तिब्बत तथा दक्षिणी पूर्वी देशों में फैल गई। और तिब्बती इतिहासकार जो लामा तारानाथ थे, अब हम यहाँ बात कर लेते हैं एक बार पाल शैली के प्रमुख केंद्रों के बारे में। पाल शैली का जो प्रमुख केंद्र था, अभी मैंने बताया कि पाल शैली का जो प्रमुख केंद्र था वो बंगाल, बिहार, नेपाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, बिहार और पंजाब। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा ए, बंगाल, बिहार और नेपाल। ये प्रमुख केंद्र था और इसके जो कलाकार थे वो धीमान और बित्तपाल थे। इस शैली को पनपने में इन्होंने सहायता प्रदान किया था और इनके प्रमुख केंद्र थे बंगाल, बिहार और नेपाल। लामा तारानाथ की बात करेंगे अभी हम क्वेश्चन के साथ ही। पाल शैली के चित्रों में किस शैली की विशेषता मिलती है? कहा जाता है कि बंगाल ये पाल शैली जो थी वो अजंता, मुगल, राजस्थानी या इनमें से कोई नहीं। तो मुगल और राजस्थानी तो पाल शैली के बाद में आती है। अजंता शैली जो थी इससे पहले की कला है। आप सन वाइज अगर याद करते हैं तो पाल शैली का जो टाइम पीरियड था वो अजंता और राजस्थानी और मुगल से पहले का था। तो अजंता इसका सही आंसर हो जाएगा, A is the right answer. तो पाल शैली को अजंता की विशेषता पाई जाती है पाल शैली में। लामा तारानाथ ने पाल शैली को किस नाम से संबोधित किया था?
ए है पूर्वी शैली, बी नाग शैली, सी ये दोनों और डी में इनमें से कोई नहीं है। तो लामा तारानाथ ने इन कलाकृतियों को सातवीं शताब्दी में जब पश्चिम भारत में जिस चित्र शैली का निर्माण हुआ उसमें भिन्न नौवीं शताब्दी पूर्वी भारत बंगाल में एक नवीन चित्र शैली का उदय हुआ जो पूर्वी शैली कहलाई थी। लेकिन यह नाम भी उचित नहीं लगा क्योंकि पाल शैली को समुन्नत करने वाले केवल पाल राजा थे और पूर्वी शैली से इसका योगदान प्रकट हुआ। तो जो लामा तारानाथ ने थे इसमें इन्होंने पाल शैली और नाग शैली दोनों नाम दिया। Right answer is A, B और दोनों हो जाएगा तो सी ये दोनों राइट आंसर हो जाएगा, सी इसका सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, पाल शैली में धर्मपाल और बौद्ध अध्ययन केंद्र कहाँ पर स्थापित किया था? तो इसमें क्वेश्चन आंसर है विक्रमशिला, सोमपुरा, बिहार, यह दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो पाल शैली जो थी उसका धर्मपाल ने बिहार में बौद्ध अध्ययन केंद्र विक्रमशिला और सोमपुरा पूरा बिहार दोनों स्थापित किया था। तो राइट आंसर सी हो जाएगा, ये दोनों विक्रमशिला और सोमपुरा दोनों जगह धर्मपाल ने बिहार में बौद्ध अध्ययन केंद्र स्थापित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नालंदा और ओदंतपुरी जैसे नव बौद्ध बिहारों बिहारों को की स्थापना किस काल में हुई थी? पाल काल में ही इस नालंदा और ओदंतपुरी जैसे नौ बौद्ध विहारों की स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, गंधव्यूह किस शैली की सचित्र पोथियां हैं? मुगल शैली की, पाल शैली की, अपभ्रंश शैली की या इनमें से कोई नहीं। गंधव्यूह जो है वो पाल शैली की, राइट आंसर इज बी, पाल शैली की सचित्र पोथियां हैं। ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि पाल से आपको निचोड़ के निकाले गए हैं। ट्वेंटी क्वेश्चंस में ही आपको पूरा पाल शैली का एक आ, पूरा अनुमान लग जाएगा कि पाल शैली में था क्या। आप पूरा डिटेल में भी पढ़ लेंगे और आपका एमसीक्यूज़ भी कंप्लीट हो जाएगा। तो इस वजह से मैंने इस तरीके का क्वेश्चन और ये टॉपिक लेके आया है, आई हूँ कि आप लोगों को ये चीज़ें काफ़ी क्लियर हो जाए, क्योंकि आप ऐसे अगर नॉर्मली चैप्टर पढ़ते हैं तो भी कुछ चीज़ें मिसिंग हो जाती हैं और जब क्वेश्चन आंसर सिर्फ क्वेश्चन आंसर ही करा दूंगी तो भी कुछ चीज़ें मिसिंग हो जाती हैं। तो मैंने क्या किया कि ट्वेंटी क्वेश्चंस भी लिए और पूरे डिटेल में इस चैप्टर को क्लियर करा देंगे। तो क्वेश्चन कैसे आते हैं, किस तरीके का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये भी डिटेल आप पढ़ लेंगे तो आपको ईजी हो जाएगा समझने में। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीन, गंधव्यूह गंधव्यूह ग्रंथ की प्रतियां कहाँ पर संग्रह में हैं? बोस्टन संग्रहालय, राष्ट्रीय संग्रहालय, भारतीय संग्रहालय या श्वेत स्वल लाव रोरिक कुल्लू के संग्रहालय में। ठीक है, तो ये क्वेश्चन है गंधव्यूह जो ग्रंथ थी उसकी प्रतियां कहाँ पर संरक्षित हैं? तो इसकी जो प्रतियां हैं वो संरक्षित हैं कुल्लू स्वेस्लाव रोरिक के संरक्षण में, जो कि कुल्लू में स्थित हैं। ठीक है, तो राइट आंसर इसका डी हो जाएगा। ये है वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स चित्र हैं इसमें, और जो कि अजंता अजंता के परंपरा पर अनुकृत की गई हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ये याद रख लेना है कि गंधव्यूह ग्रंथ जो थी पाल शैली की, जिसकी प्रतियां कुल्लू के स्वेत्स्लाव रोरिक इत्यादि के संग्रह में हैं, जो कि 126 चित्र इसमें मिले हैं। One hundred twenty six, one hundred twenty six चित्र मिले हैं यहाँ पर। और ये जो शैलियाँ हैं इसकी जो कलाकृति है वो अजंता परंपरा पर आधारित है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पंचशिखा नामक ग्रंथ कहाँ पर संग्रहित है? पंचशिखा जो ग्रंथ है वो कहाँ पर है? कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय, भारतीय संग्रहालय, बोस्टन संग्रहालय या इनमें से कोई नहीं। पंचशिखा जो था वो राजा जय जयपाल के चौदहवें राज राज्यारोहण वर्ष में चित्रित की गई थी। ये चीज़ याद रख लेना है कि पंचशिखा जो थी राजा जयपाल, राजा जयपाल, जयपाल के चौदहवें राजारोहण वर्ष में चित्रित की गई थी। और ये कहाँ पर स्थित है? कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय, कैम्ब्रिज के विश्वविद्यालय में स्थित है, जो कि उनकी पुस्तकालयों में रखी गई है। उपरोक्त जो सारी पोथियां हैं वो तालपत्र पर बनी हैं और इसमें सुंदर लिपि, तराशे हुए अक्षर और चमकीली स्याही का प्रयोग किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एटीन नंबर का, प्रज्ञा पारमिता किस धर्म पर आधारित ग्रंथ है? तो हमें सबसे पहले हिंदू, बौद्ध, ईसाई और इनमें से कोई नहीं। तो हम जानते हैं कि प्रज्ञा पारमिता जो है वो पाल शैली से संबंधित थी और पाल शैली जो है वो बौद्ध धर्म से संबंधित थी। तो राइट आंसर इसका बी हो जाएगा, बौद्ध धर्म से संबंधित थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भारतीय चित्रकला के इतिहास में गुजरात शैली, जैन शैली, अपभ्रंश शैली का नाम क्यों उल्लेखनीय है? ए है भारतीय चित्रकला का उज्ज्वल अतीत अवलोकित करती है, भारतीय चित्रकला का पतन होता है, भारतीय चित्रकला निकृष्ट हो जाती है या भारतीय चित्रकला में एक नया आयाम आता है। इसका राइट आंसर ए हो जाएगा, भारतीय चित्रकला का उज्जवल अतीत अवलोकित होता है। क्योंकि हमने पहले ही पढ़ा कि जब ये चित्र शैलियाँ आई तो भारतीय चित्रकला का जो काल था वो वाला काल था, उसमें उज्जवल उस समय एक नए आयाम को पा रहा था। ठीक है, तो उज्जवल अतीत अवलोकित होता है। इसके साथ हम जब बात करते हैं जैन शैली, अपभ्रंश शैली, गुजराती शैली के बारे में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, गंधव्यूह में किस शैली की परंपरा प्रदर्शित होती है? अभी हमने बात किया था अजंता, मुगल, वास्तविक और इनमें से कोई नहीं।
तो जैसा कि हम जानते हैं कि वास्तविक हो ही नहीं सकता, मुगल इसके बाद की कला है, तो ए राइट आंसर हो जाएगा अजंता। ठीक है, अजंता शैलियों में इसकी परंपरा अलोकित होती है, गंधर्वी की शैलियों की परंपरा अलोकित होती है। अब हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं सचित्र पोथियों के जो कैसे बनते थे और उनकी साइज़ क्या होती थी। तो जो सचित्र पोथियाँ थी वो दो इंच तथा ढाई इंच चौड़े होते थे। ये तालपत्र लगभग दो इंच लंबे तथा ढाई इंच चौड़े होते थे। इन तालों तालपत्रों पर से पृष्ठों पर देवनागरी लिपि में सुंदर और कटे छापे के समान अक्षरों में ये पोथियाँ लिखी गई हैं। ये पोथियों में काली पृष्ठभूमि पर सफ़ेद रंग से लिखाई की गई है। लिपिकार बड़ी सावधानी से इस कथाओं को सुंदर अक्षरों में लिखता था। इन पृष्ठों के बीच बीच में आयताकार व वर्गाकार स्थान खाली छोड़ दिया जाता था, जिसमें महान देवी देवताओं, बौद्ध धर्म संबंधी चित्र के चित्र बनाए जाते थे। ये चित्र एक या दो इंच वर्गाकार होते थे। तो इस तरीके से ये बनता था। इस तरीके से ये तालपत्र होते थे और इसमें ये वाला जो एरिया था यहाँ पे भगवान को बनाया जाता था और यहाँ पर सुंदर से, बड़ी सुंदर तरीके से लिपियों को लिखा जाता था। ठीक है, तो इस तरीके से पाल शैली का चित्रण होता था। ये पोथियाँ जो होती थी उनको ढकने के लिए पोथियों के जिल्द पर दोनों ओर पटरे लगाए जाते थे और इन्हें दफ्तियाँ या कास्ट कहा जाता था। इन पर भगवान बुद्ध की जीवनी तथा उनकी शिक्षा संबंधी चित्र अंकित होते थे, जो जातक कथाओं पर आधारित होते थे। इस शैली के चित्रों पर अजंता शिल्प का प्रभाव पड़ा है। ठीक है, तो ये चीज़ें समझने के लिए थोड़ा सा इजी हो जाता है आप लोगों को। इसकी थोड़ी सी विशेषताएं बता देती हूँ। अधिकांश समय मानव आकृति चेहरे सवा चश्मा होते थे, इनकी आंखें बड़ी होती थी और ना, नासिका लंबी होती थी और हाथ पैर की मुद्राएं थोड़ी अकड़न लिए होती थी। जैसे पालपोथी शैली के चित्रों को दृष्टांत चित्रों के रूप में भी अंकित किया जाता था। चित्रों में वरीयता थी, लाल सफ़ेद काले रंग का इस्तेमाल किया गया है, सुनहरे तथा बैंगनी रंगों का प्रयोग नहीं किया गया है। चित्रों की रेखाएं कठोर हैं किंतु अलंकारिका अलंकारिकता, जैसे हमने बात की है कि अजंता शैली से संबंधित थी, लेकिन कठोर होने के साथ साथ उसमें अलंकार भी दिखाई देता है। पाल शैली के जो कुछ चित्र अधिकांश पोथियां हैं वो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल में सुरक्षित हैं। और मैंने एक बार बताया कि इसकी जो एक विहार शैली का नाम दिया गया था वो किसने दिया था, हेलन रोबुसो ने दिया था। और धर्मपाल में बिहार धर्मपाल में बिहार ने बौद्ध धर्म का अध्ययन केंद्र विक्रमशिला और सोमपुरा बिहार स्थापित किया था। ठीक है, तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं इस शैली के चित्र बिहार और बंगाल में तेरहवीं शताब्दी में बनने बंद हो गए थे, लेकिन नेपाल में सोलहवीं शताब्दी तक निर्जीव रूप में रहे हैं।
इस तरीके से काफ़ी आपने पाल शैली के बारे में समझ लिया। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। मैं नेक्स्ट टॉपिक ऐसे ही लेके आऊँ। अगर आप लोग मेरे को सजेस्ट करते हैं कि ये ये टेक्निक सही है पाल शैली को समझने में भी और एमसीक्यूज़ भी पढ़ने में, तो आप लोग मेरे को लाइक करिए मेरे वीडियोज़ को और आ, मुझे बताइए कि ये टेक्निक सही लग रही है, आपको अच्छे से समझ में आ जा रहा है, तो मैं ऐसे ही कंटिन्यू करूँगी। ठीक है, तो thank you for watching my video. और जो लोग नए जुड़े हों वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thank you for watching my video and keep watching, keep learning. Bye bye.